Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी बच्चों के लिए मैं लेके आया हूं हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ सीरीज का एक और वीडियो लेक्चर, जहां पे हम डिस्कस करने वाले हैं आज central Vigilance commission के बारे में। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ का एक जरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जरा हटके टॉपिक है, ये आपको नॉर्मली बुक्स में नहीं मिलता और अगर मिलता है तो बहुत कंसाइज फॉर्म में मिलता है। अगर आप एग्जाम के परस्पेक्टिव से इसको प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आपको या तो बहुत ज्यादा वाइड मटेरियल्स मिलेंगे या इतने शार्प और स्मॉल मटेरियल्स मिलेंगे जिनको आप अच्छे से एलैबोरेट करके नहीं लिख सकते। इसलिए आज का ये वीडियो लेक्चर आपके लिए सफिशिएंट होगा Central Vigilance Commission के बारे में अपने सारे डाउट्स को क्लियर करने के लिए और इसके लिए अपना कॉन्सेप्ट बनाने के लिए। आज हम इन ब्रीफ डिस्कस करने वाले हैं Central Vigilance Commission को, जो आपको मेरे पीछे यहां पे लिखा हुआ दिख भी रहा होगा। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के अंडर में आज हम पढ़ने वाले हैं Central Vigilance Commission. और स्पेशली हम इस लेक्चर में क्या-क्या डील करने वाले हैं, अपॉइंटमेंट कैसे होता है, यानी कि Central Vigilance Commission की स्टैब्लिशमेंट कैसे हुई, उसकी हिस्ट्री कैसे हुई, उसके जो ऑफिसर्स होते हैं वो कौन-कौन से अपॉइंटेड ऑफिसर्स होते हैं, वो कौन सी सर्विस प्रोवाइड करते हैं, उनके रोल क्या होते हैं कमीशन में, और इस कमीशन का एक्चुअल में फंक्शन क्या है। और उसके साथ ही साथ हम और भी कुछ इंटरेस्टिंग चीजें देखेंगे, पावर्स को भी डिस्कस करेंगे, उसके इंट्रोडक्शन को भी देखेंगे, मीनिंग को भी समझेंगे। लेकिन जैसा कि हम अपने हर वीडियो लेक्चर में करते हैं कि किसी भी कॉन्सेप्ट को बिल्ड करने से पहले, यानी कि किसी भी वीडियो लेक्चर को शुरू करने से पहले स्क्रैच से उसका मतलब समझ लेना बहुत जरूरी है। और स्क्रैच से मेरा कहने का मतलब होगा सबसे पहले आप लोगों को इन तीन टर्मिनोलॉजीज को ब्रेक डाउन करना है। सेंट्रल लॉ के बच्चों को बताने की जरूरत नहीं है। सेंट्रल मतलब कि कोई एक ऐसी बॉडी जो सेंट्रल गवर्नमेंट के इक्विवेलेंट काम कर रही है, यानी कि ऑल इंडिया की बॉडी है। और कमीशन का मतलब भी हम जानते हैं कि ये कोई एक ग्रुप ऑफ पीपल है जो कि किसी एक स्पेसिफिक काम को करने के लिए संगठित किया गया है। बच्चा अटकता है विजिलेंस पे, और कई ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने अपना Central Vigilance Commission पढ़ के तैयार भी कर लिया होगा, लेकिन अभी तक उनको यही नहीं पता कि विजिलेंस का मतलब क्या होता है। अगली स्लाइड में हम इसके मतलब को भी देखेंगे, लेकिन अभी अगर आपको एक अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं बताऊं तो विजिलेंस को हिंदी में कहते हैं सतर्कता। एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। समझ लीजिए कि कोई सरकारी दफ्तर है और अगर उस सरकारी दफ्तर में बहुत सारे पब्लिक ऑफिसर्स काम कर रहे हैं जो कि बहुत ही सीनियर लेवल के हैं, तो ऐसा बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि वहां पे कोई ऐसा काम होगा जो गैर कानूनी हो सकता है, या फिर कोई ऐसा काम जिसमें करप्शन हो सकता है, या कोई ऐसा काम जो कि इलीगल तरीके से किया जा रहा है जो कि संवैधानिक वैधता नहीं रखता है। ऐसे कामों को मॉनिटर करने के लिए, ऐसे कामों पे आपकी सतर्कता बरतने के लिए एक विजिलेंस ऑफिसर को बना के बैठाया जाता है। यानी कि इस विजिलेंस ऑफिसर का काम क्या है, मुख्य सतर्कता अधिकारी का काम क्या होगा किसी ऑफिस में, उसका काम यह होगा कि उस ऑफिस में सारी चीजें सही ढंग से चल रही है कि नहीं, कहीं करप्शन हो रहा है कि नहीं, इन सब चीजों को ध्यान देना। और ये जो कमीशन है ये इन सभी विजिलेंस ऑफिसर्स की टॉप एपेक्स बॉडी है, और इस कमीशन का एक तरह से आप ये कह सकते हैं सबसे बड़ी बॉडी, एक तरह का सुप्रीम कोर्ट है किसमें, विजिलेंस को ध्यान में देने के लिए। यानी विजिलेंस से रिलेटेड जितने भी काम चल रहे हैं कंट्री में, उनकी सबसे एपेक्स बॉडी कौन सी है, Central Vigilance Commission. ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं।
विजिलेंस की सबसे पहले गूगल डेफिनेशन को देख लेते हैं, क्या कह रहा है गूगल डेफिनेशन। ये कह रहा है careful attention that you that you give to what is happening so that you will notice any danger और इलीगल एक्टिविटी। ये कह रहा है केयरफुल अटेंशन, यानी कि बड़ा ध्यानपूर्वक आप अटेंशन प्रोवाइड कर रहे हैं उन सारी एक्टिविटीज पे जो कि आपके आसपास चल रही हैं, ताकि आप क्या कर सकें, किसी भी डेंजर या इलीगल एक्टिविटी को रिस्ट्रिक्ट कर सकें। और विजिलेंस कमिश्नर और vigilance commission भी यही काम करता है, यानी कि जो भी विजिलेंस ऑफिसर आपको पब्लिक ऑफिसेज में, सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिसेज में देखने मिलेंगे, अगर आप किसी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से आपने पढ़ाई करी है तो आपके यहाँ पे कोई ना कोई विजिलेंस ऑफिसर जरूर होगा। आप जिस भी विश्वविद्यालय से पढ़े हो वहां पे एक विजिलेंस ऑफिसर आपको जरूर मिलेगा, और वो सबसे आसान तरीका है इस कॉन्सेप्ट को समझने का। आमतौर पर देखा जाता है कि कहीं के प्रोफेसर को ही इंचार्ज बना दिया जाता है विजिलेंस ऑफिसर का, और उस प्रोफेसर का काम यह होता है कि इस कमीशन के जो ऑफिसर्स हैं उनके साथ लाइंड अप वो रहेंगे, उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करेंगे, और जो भी विजिलेंस का काम है वो आपके इंस्टीट्यूशन में करते रहेंगे, और जो चेक्स एंड बैलेंसेस का सिस्टम है उसको मेंटेन रखेंगे। तो गूगल की डेफिनेशन विजिलेंस का मतलब यही कह रही है कि विजिलेंस का मतलब सिर्फ इतना है कि आप ध्यानपूर्वक देखते रहिए कि जो चीजें हैं वो सही से चल रही हैं कि नहीं, संवैधानिक और कानूनी तरीके से चल रही हैं कि नहीं। ठीक है सर। और central vigilance commission के बारे में क्या लिखा हुआ है, is the top vigilance institution in the country. ये जो टॉप विजिलेंस इंस्टीट्यूशन है, मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि ये सबसे एपेक्स है, इससे ऊपर विजिलेंस में कोई भी नहीं है। अब हम इस लेक्चर में आगे बहुत सारी चीजें नहीं समझेंगे, लेकिन अभी आपको मैं एक चीज बता देता हूं ताकि आपको आगे हेल्प हो जाए। क्या कि जो vigilance commission होता है ना, इसकी क्लियरेंस मिलने पे ही काफी बड़े-बड़े पदों पे अपॉइंटमेंट होता है। जैसे कि बड़े-बड़े जो इंस्टीट्यूशंस हैं उसके हेड्स, या फिर बड़े-बड़े गवर्नमेंट पोजीशन को होल्ड करने वाले, ईडी का डायरेक्टर, इन्फोर्समेंट डायरेक्टर का जो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है उसका जो डायरेक्टर अपॉइंट होता है, बिना इसके क्लियरेंस के, बिना इस कमीशन के क्लियरेंस के अपॉइंट नहीं किया जाता, क्योंकि यही तो बताएगी ना कि इसका पास्ट रिकॉर्ड कैसा है, इनके अगेंस्ट कोई पेंडिंग केस तो नहीं है, इनका विजिलेंट कोई एक्टिविटी तो नहीं है। इन सब चीजों को ध्यान में रखने के लिए कमीशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और एक और बात है जो हमें अभी शुरुआत में समझ लेनी चाहिए, वो ये है कि हम इस टॉपिक को एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के अंडर में क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको पिछले वीडियो लेक्चर्स में बता रखा है कि एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ में डील करता है एडमिनिस्ट्रेशन से, यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन किसका, पब्लिक ऑफिसर्स का, गवर्नमेंट ऑफिसर्स का, जो लोग एडमिनिस्ट्रेशन को डील कर रहे हैं, और उन ऑफिसर्स को आंसरेबल रहना पड़ता है कि वो सारी चीजें सही से कर रहे हैं। और इस चीज को मॉनिटर करने के लिए एक कमीशन बना हुआ है जो कि है central vigilance commission, जो कि यहां पे लिखा हुआ है, और इसीलिए इसको एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ में पढ़ना जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इंट्रोडक्शन पे देखते हैं ये क्यों बना था, कैसे बना था, क्या जरूरत थी इसकी, इन चीजों को पॉइंट टू पॉइंट हम जल्दी जल्दी देखते चलेंगे। CVC was mainly created to address government corruption and to advise the central government in the field of surveillance. क्या कह रहा है, गवर्नमेंट में करप्शन को रोकने के लिए इसकी स्थापना करी गई थी और उसके साथ ही साथ गवर्नमेंट को एड एंड एडवाइस। एक बात और ध्यान रखिएगा, ये जो एडवाइस लिखा हुआ है ना, एडवाइस, ये भी सेंट्रल कमीशन का जो vigilance commission है उसका बहुत बड़ा रोल है कि उसको सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस करना होता है कि हमारी ऐसी ऑब्जर्वेशन है कि आपके गवर्नमेंट ऑफिस में इस तरह की प्रैक्टिसेस चल रही हैं, इस तरह के केसेस बहुत ज्यादा आ रहे हैं, इसीलिए आपको ये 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 स्टेप्स उठाने चाहिए ताकि आप इन चीजों को मिनिमाइज कर सकें या पूरी तरह से कैंसिल कर सकें। ठीक है, Central vigilance commission is free of control from any executive authority. इसका मतलब ये नहीं है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी कुछ बोलेंगे तो बात नहीं मानी जाएगी। अपॉइंटिंग अथॉरिटी हम आगे देखेंगे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से थोड़ा बहुत लेना देना है, लेकिन एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का मतलब पता है क्या है? एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का मतलब है जो एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज काम करें, जैसे आपका कलेक्टर, कलेक्टर बिल्कुल भी आंसरेबल नहीं है, या ये जो कमीशन है ये बिल्कुल भी आंसरेबल नहीं है कलेक्टर को, या कलेक्टर से बहुत सीनियर चलिए आगे बढ़ जाते हैं, किसी मिन-, अ, किसी मिनिस्ट्री का सेक्रेटरी या इंडिया के कैबिनेट सेक्रेटरी जो कि सबसे बड़ी एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन होगी शायद इंडिया में, वो भी आंसरेबल नहीं है किसको? हमारे central vigilance commission को। और central vigilance commission का काम क्या है कि वो ये चेक करते रहे कि जो हमारे कैबिनेट सेक्रेटरी या जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी या जो भी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी काम कर रही है वो काम सही से कर रही है कि नहीं। ठीक है। Monitors all vigilance activities under the central government, यानी कि केंद्र सरकार के अंदर आने वाली सारी की सारी विजिलेंस एक्टिविटी को ये मॉनिटर करती है। अब ये अकेला कमीशन तो मॉनिटर नहीं कर सकता, तो हर एक इंस्टीट्यूशन जो कि हर एक सेंट्रल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, हर एक सेंट्रल गवर्नमेंट बॉडी है, वहां पे इन्होंने अपने विजिलेंस ऑफिसर्स को अपॉइंट कर रखा है और जो इनको सीधे रिपोर्ट करते हैं, और उन सब के ऊपर एक कमिश्नरेट बना रखा है, अलग-अलग डिवीजन्स के अपने अपने कमिश्नरेट हैं, वो अपने अपने कमिश्नर्स को रिपोर्ट करते हैं। ठीक है। Advises various authorities in central government organization, planning, executing and reviewing and reinforming their vigilant work. Advice करती है सेंट्रल गवर्नमेंट अथॉरिटीज को कि आपको अपने विजिलेंट वर्क को कैसे चलाना है, कैसे आप इंश्योर करें कि जो विजिलेंस है वो अच्छे से हो पाए, और उसके साथ ही साथ आपके यहाँ पे करप्शन या जो माल प्रैक्टिसेस हैं वो कैसे ब्लॉक करी जाए। ये मेन जो है उसका इंट्रोडक्शन था। इस प्रोस्पेक्ट के साथ central vigilance commission की शुरुआत हुई थी। ठीक है, हिस्ट्री की तरफ बढ़ते हैं। हिस्ट्री में हमारे पास कुछ बहुत ज्यादा पढ़ने के लिए नहीं है, लेकिन हाँ आपको पता होना चाहिए क्योंकि आप एग्जाम के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हैं। और ये क्या कह रहा है, the government set up the central vigilance commission in February 1964। Date important है, फरवरी 1964 को central vigilance commission की स्थापना करी गई। ये रिकमेंड हुआ था, कौन सी कमेटी से रिकमेंड हुआ था? अ, श्री के संथनम जो थे उसके चेयरमैन थे, और कमेटी का नाम था प्रिवेंशन ऑफ करप्शन कमेटी, यानी कि एक कमेटी जो बनी थी प्रिवेंशन ऑफ करप्शन पे, जिसके चेयरमैन थे श्री के संथनम, उन्होंने एडवाइस किया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसीज को मॉनिटर करने के लिए विजिलेंस के फील्ड में, यानी कि उन पे नजर बनाए रखने के लिए कि सारे काम सही हो रहे हैं कि नहीं, एक central vigilance commission हो, और इनके रिकमेंडेशन पे फरवरी 1964 को central vigilance commission की स्थापना हुई। ठीक है, अब central vigilance commission जो है एक मल्टी मेंबर कमीशन है। इसका मतलब क्या है, इसके अंदर एक नहीं एक से ज्यादा मेंबर्स होते हैं जो साथ में बैठ के ये डिसाइड करते हैं कि ये कमीशन कैसे ऑपरेट होगा और कमीशन, कमीशन के सारे के सारे वर्क को अच्छी तरह से परफॉर्म करते हैं। 25 अगस्त 1998 को ऑर्डिनेंस ऑफ द प्रेसिडेंट के थ्रू ये central vigilance commission की स्थापना हुई, यानी कि प्रेसिडेंट के ऑर्डिनेंस से भी इसमें काफी ज्यादा फर्क आया था। हिस्ट्री की तरफ बढ़ते हैं। हिस्ट्री में हमारे पास पढ़ने के लिए कुछ है, मतलब कुछ ऐसा है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो आपको जान लेना चाहिए। क्या कह रहा है, दोनों हाउसेस ने इस बिल को पास किया था। कौन सा बिल? बिल पहले प्रपोज होता है, पास होने के बाद वो एक्ट बनता है। तो हमें पता है अगर central vigilance commission है और वो इतना ऑपरेशनल है तो उसका एक्ट जरूर होगा, बिल्कुल है सर। कौन सा एक्ट है? Central vigilance commission act 2003, ये एक्ट है, ये इसका ईयर है। तो ये 2003 में ही दोनों के दोनों हाउसेस से पास हो गया था और प्रेसिडेंट ने इसको अपनी असेंट कब दी थी? सितंबर 11 2003 को, और उसके बाद ये आके बना central vigilance commission act 2003। और इसी के थ्रू पूरा कमीशन गवर्न होता है और इसी के थ्रू जितनी भी विजिलेंट एक्टिविटीज जो कर रही है गवर्नमेंट या जो, आ, जो भी एक्टिविटीज है, जो भी ड्यूटीज अपनी परफॉर्म करनी है, जो भी पावर्स एक्सरसाइज करनी है, वो सब इस एक्ट के बेस पे करी जा रही है। ठीक है, 2004 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया? ऑथराइज किया किसको? Central Vigilance Commission को एज अ डेजिग्नेटेड एजेंसी, ताकि वो क्या कर सकती है, वो कंप्लेंट्स को रिसीव कर सकती है किसी भी एलिगेशन पे। यानी कि उसको एक एजेंसी डिक्लेयर किया कि अब आप एक एजेंसी है सरकार की और आप जो है किसी भी कंप्लेन को क्या कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं रिटर्न में, ताकि आप उस पर कोई एक्शन ले पाए या आगे अपनी ड्यूटी परफॉर्म कर पाए। ठीक है सर, बात एकदम क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अब ये कमीशन किससे बना होता है, यानी कि ये कमीशन तो है, आप इतना कमीशन कमीशन कर रहे हैं, हमने इंट्रोडक्शन समझ लिया कि सर ये कमीशन है क्या, हमने ये भी समझ लिया कि इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, हमने विजिलेंस का मतलब भी समझ लिया। अब, अब इस कमीशन में कौन-कौन रहता है इसको समझने से पहले मैं एक चीज और आपको बताना चाहूंगा कि Central Vigilance Commission का आइडियली अगर आपको अपने दिमाग में फिगर आउट बनाना है कि वो क्या काम करता है, तो वो सिर्फ इतना है कि Central Vigilance Commission को केवल मॉनिटर करना है और ऐसे इन्वेस्टिगेशंस को परफॉर्म करना है माइन्यूट लेवल पे, ताकि वो पता कर सकें कि उस सरकारी दफ्तर पे, उस सरकारी ऑफिस में, सेंट्रल गवर्नमेंट की सब्सिडरी बॉडीज में या खुद सेंट्रल गवर्नमेंट काम सही से चल रहा है कि नहीं और वो अपनी ड्यूटीज को सही से परफॉर्म कर रहे हैं कि नहीं। और अगर वहां पे कोई करप्शन या माल प्रैक्टिस है तो उसको रेक्टिफाई करना, उस पर इंक्वायरी सेटअप करना, सीबीआई को भी डायरेक्ट करती है कई बार कि आप जाके इंक्वायरी करिए और उस चीज को सही करिए। एक तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट अपना काम सही से करे और उसकी सब्सिडरी बॉडी सही से काम करे, इसके लिए इसकी स्थापना करी गई। अब ये जो कमीशन है, कमीशन कौन सा? लोकल लेवल वाला नहीं, जो नेशनल लेवल पे हमारा कमीशन बना हुआ है उसके मेंबर्स कितने होते हैं अभी से बता देता हूं, केवल तीन। अब कुछ बच्चे यहीं से बोलेंगे केवल तीन, अगर तीन है तो उसको ऑफिस बोलो ना, कमीशन क्यों बोल रहे हो? ऐसा नहीं है, अभी आप समझ जाएंगे। सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर यानी कि ये कौन है, उस कमीशन के चेयरपर्सन है। कौन है ये? सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर। ये जो सेंट्रल कमीशन है उसके विजिलेंस के जो मेन कमिश्नर है वो उसके चेयरपर्सन होते हैं, यानी कि एक चेयरपर्सन है, उसके साथ ही साथ not more than two vigilance commissioners members, और विजिलेंस कमिश्नर्स रैंक के दो अधिकारी, मैक्सिमम दो अधिकारी जो उसके क्या होंगे, मेंबर। यानी कि कितने लोग बने, एक चेयरपर्सन और उनके अंडर में काम करने वाले दो मेंबर्स। ये क-, ये हमारे कमीशन को पूरी तरह से कंप्लीट कर देता है। लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना, इसका मतलब ये नहीं कि आप कभी भी Central Vigilance Commission आपको जाने की नौबत आई तो आप अंदर जाएंगे और आपको केवल तीन लोग फाइल लेके बैठे मिलेंगे, ऐसा नहीं है। अगली स्लाइड में आप देखेंगे तो आप समझ जाएंगे, लेकिन उससे पहले आप ये देख लीजिए कि इसको अपॉइंट कौन करता है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इसको अपॉइंट करते हैं, इसके मेंबर्स को और इसके कमिश्नर को। लेकिन रिकमेंडेशन किसका होता है? रिकमेंडेशन एक थ्री मेंबर कमेटी का होता है, यानी कि तीन मेंबर्स की एक कमेटी होती है जो रिकमेंड करती है कि कौन central vigilance commission में होने चाहिए। और वो तीन मेंबर्स कौन से होते हैं? एक देश के प्रधानमंत्री, दूसरा देश के गृह मंत्री यानी कि prime minister and minister of home affairs, और एक leader of opposition. Leader of opposition कौन होता है? जो लोकसभा के लीडर ऑफ ऑपोजिशन है वो आएंगे और आके अपना मीटिंग में बैठेंगे तीन लोग और ये डिसाइड करेंगे कि उस vigilance commission में कौन कमिश्नर होगा, कौन मेंबर्स होगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ठीक है। और टर्म ऑफ ऑफिस कैसा रहता है इनका? इनका टर्म ऑफ ऑफिस रहता है या तो चार साल इनके पूरे हो जाएं एज अ कमिश्नर और या तो फिर ये पैंसठ साल के हो जाएं। दोनों में से जो पहले हो गया, अगर चार साल कंप्लीट हो गए तो भी हट जाएंगे, और अगर इन्होंने पैंसठ साल की उम्र हासिल कर ली तो भी ये क्या हो जाएंगे, उस पद से हट जाएंगे। और एक बात ध्यान रखने वाली है कि विजिलेंस कमिश्नर अगर एक बार एक पर्सन रह ले तो दोबारा किसी और गवर्नमेंट ऑफिस में कमिश्नर रैंक की पोजीशन या इस तरह की कोई पोजीशन होल्ड नहीं कर सकता है। ठीक है। अब जो बच्चों को मन में डाउट था कि सर ये केवल तीन लोगों का कमीशन है या और लोग नहीं बैठते क्या? बैठते हैं। ये देखिए आपके सामने है, एक सेक्रेटेरिएट होता है जिसमें एक सेक्रेटरी होगा, चार एडिशनल सेक्रेटरी, तीस डायरेक्टर, डेप्यूटी सेक्रेटरीज। और ये जो मैं बता रहा हूं ना, ये सारे आईएएस ऑफिसर्स हैं, ये कोई छोटे रैंक के लोग नहीं है। ये जो चार एडिशनल सेक्रेटरीज है ना, ये बहुत सीनियर रैंक का कोई आईएएस ऑफिसर होगा। ये जो थर्टी डायरेक्टर्स है ना, ये आईएएस ऑफिसर जिसने कम से कम नहीं तो पंद्रह सोलह साल की सर्विस कर ली हो, इस तरह के लोग हैं। ये चार अंडर सेक्रेटरीज, अगर आप सीधे सीधे अभी आप अपॉइंट होकर आईएएस बन जाएंगे ना तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और ऑफिस स्टाफ, यानी कि इतना सीरीज में इतने सारे ऑफिसर्स और काम कर रहे हैं, और ये केवल सेक्रेटेरिएट में है। उसके बाद एक और है चीफ टेक्निकल एग्जामिनर्स विंग, इसमें दो engineers of the rank of chief engineer, supporting engineer और कमिश्नर्स डिपार्टमेंटल इंक्वायरीज के लिए चौदह commissioners for departmental inquiries, among which eleven are for the rank of director and three are of the rank of deputy secretary. यानी कि इतने सारे लोगों का एक कमीशन बनकर तैयार होता है। इस कमीशन के मेन फेसेस कौन है? तीन लोग, एक जो मेन सेंट्रल कमिश्नर है वो, और दो मेंबर्स जो कि मैक्सिमम दो हो सकते हैं, हो सकता है किसी कंडीशन में एक ही हो, और उनसे कंप्लाई होता है। यानी कि मैं यहां बना देता हूं, ये कौन हो गए, मेन हेड हो गए, और इसके नीचे दो और मेंबर, और इनके नीचे काम करते हैं ये इतने सारे लोग। तो ये आप अगर चाहें तो यहां वीडियो पॉज करके लिख सकते हैं कि कौन-कौन लोग काम इनके नीचे करते हैं। ठीक है, पावर्स और फंक्शंस को भी देख लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आपके एग्जाम में कभी भी क्वेश्चन आता है तो सबसे ज्यादा मार्क्स आपको यही सेक्शन दिलाएगा, इसीलिए हम टोटल दस पावर्स और फंक्शंस को यहां पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले क्या है, सुपरवाइज एंड डायरेक्ट सीबीआई। आप बोलेंगे सीबीआई को सुपरवाइज एंड डायरेक्ट, जी हां, vigilance commission को जब कभी भी कोई इंक्वायरी सेटअप करनी होती है या कुछ इंक्वायर करना होता है तो वो मोस्ट ऑफ द केसेस में सीबीआई को बोलता है, सीबीआई को डायरेक्ट करता है, और सीबीआई के ऊपर की ये बॉडी मानी जाती है। इसका भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग केस है, एक बार कॉन्फ्लिक्ट हो गया था तो उस कॉन्फ्लिक्ट में बाद में ये डिसाइड किया गया कोर्ट के द्वारा कि सीबीआई जो है वो सब्सिडरी है, वो central vigilance commission है, वो उसके ऊपर की बॉडी है और वो चाहे तो सीबीआई को डायरेक्ट कर सकती है। और central vigilance commission अपने केसेस में सीबीआई को क्या करता है, डायरेक्ट करता है कि आप जाइए और इस मैटर पे इंक्वायरी करके हमें रिपोर्ट सबमिट कीजिए। ठीक है, Conduct an investigation and review the progress of the investigation of any complaint received against officials. मान लीजिए कि आपने किसी भी सरकारी दफ्तर में काम करने वाले किसी सीनियर ग्रेड के पब्लिक ऑफिसर के ऊपर कंप्लेंट करी थी उस स्टेट में, वहां पे काम नहीं चल रहा, तो आपने किसके पास गए? Central Vigilance Commission के पास गए। तो वो क्या कर सकती है? वो खुद से उस मैटर को इन्वेस्टिगेट कर सकती है और उसके साथ ही साथ वो ये भी कर सकती है कि वो रिव्यू करेगी प्रोग्रेस का, आपके स्टेट गवर्नमेंट को लिख के भेजेगी, वहां के विजिलेंट ऑफिसर्स को भेजेगी कि भाई साहब आप मुझे बताइए कि इसमें क्या प्रोग्रेस हुआ, इसमें कब तक रिपोर्ट आएगी। ठीक है sir. Investigation accusations of corruption and misuse of office and makes recommendations. क्या कह रहा है? इन्वेस्टिगेट करेगा किस चीज को, जो एक्यूजेशंस लगे हैं करप्शंस के, या अपने रिकमेंडेशन दे सकता है कि भाई साहब जो आपके अगेंस्ट ये ये करप्शंस लगे हैं, या जो सीनियर ऑफिसर है कि आपके ऑफिस में ये ये करप्शंस के चार्जेस के एक्यूजेशंस आ रहे हैं, इस पे आप ये ये कार्रवाई कर सकते हैं। ठीक है। Supervise vigilance administration in various departments. जैसा मैंने आपको बताया हर सरकारी दफ्तर में जो इंडिपेंडेंट सरकारी दफ्तर है उसका अपना एक विजिलेंस ऑफिसर होता है, हर मिनिस्ट्री में होता है, हर इंस्टीट्यूशन में होता है और हर सेंट्रल गवर्नमेंट की सब्सिडरी बॉडी में होता है। तो उन लोगों के एडमिनिस्ट्रेशन को भी कौन डिसाइड करता है? Central vigilance commission. ठीक है sir. Powers as that of a civil court while conducting inquiry. जब वो कोई इंक्वायरी कंडक्ट कर रहा होता है तो उसके पास पावर कौन सी होती है? जितनी एक सिविल न्यायालय की होती है उतनी ही पावर एक Central Vigilance Commission की होती है। अब यहां से आप उसके पावर को अच्छे से समझ पाएंगे। Functions of the technical wing include a technical audit of construction works from vigilance point of view of governmental organisations. ये जो टेक्निकल विंग है ना, ये टेक्निकल विंग हमने पिछले स्लाइड में देखी थी, जरा यहां देख लीजिए। यहां पे लिखा है ना डिपार्टमेंटल इंक्वायरीज के लिए कमिश्नर्स फॉर आपका डिपार्टमेंटल इंक्वायरी, जिसमें आपके इंजीनियर्स और इन सब चीजों का नाम लिखा हुआ था। ये क्या है? इसका मतलब यह है कि जब कभी भी कोई कंस्ट्रक्शन वर्क होता है सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी बॉडी में, तो उसके बारे में क्या करने के लिए, जांच पड़ताल करने के लिए कि वो सही तरीके से हुआ है कि नहीं हुआ है, उसके लिए एक टेक्निकल विंग भी होती है जो कि टेक्निकल ऑडिट करती है कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वर्क्स या technical related works government of India के बॉडी से। ठीक है sir. It is yearly report. ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए। Central Vigilance Commission का हमेशा एक ईयरली रिपोर्ट रिलीज होता है जिसमें वो ये बताती है कि उसने साल भर फंक्शन कैसे किया, किन किन चीजों पर उसने ध्यान दिया, कौन कौन सी रिकमेंडेशन उसने निकाली, कौन कौन सी रिकमेंडेशन जो उसने पहले दी थी उस पर क्या क्या कार्रवाई हुई। तो वो ईयरली रिपोर्ट भी इसकी एक पावर और फंक्शन में आती है। Receives concerns pertaining to any suspicious transaction made in accordance with the prevention of money laundering act, यानी कि मनी लॉन्ड्रिंग के जो एक्ट बना है उसके तहत अगर कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शन उनकी नजर में आता है तो उससे रिलेटेड वो कार्रवाई कर सकते हैं। Recommends the central government for the appointment of director of enforcement. ये मैं जो आपको बोल रहा था ईडी के डायरेक्टर के अपॉइंटमेंट में, और ये सिर्फ ईडी का डायरेक्टर लिखा है। आपको मैं ये भी बता दूं कि जब कभी भी कोई बड़े हाई कोर्ट के जज का अपॉइंटमेंट होता है या जो इस तरह के बड़ी बड़ी पोजीशंस को होल्ड करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के सुप्रीम कोर्ट में, तो विजिलेंस का क्लियरेंस बहुत जरूरी होता है पहले ये पता करने के लिए कि इस पर्सन का जो है विजिलेंट वर्क कैसा था, मतलब कि ये पर्सन कैसा काम कर रहा था अपने ऑफिस में, इससे पहले जो उसने सस्टेन किया इसके अगेंस्ट कोई कंप्लेन तो नहीं थी, इसके अगेंस्ट कोई बैक रिकॉर्ड तो नहीं है, इसकी इंटेग्रिटी पे तो कोई डाउट नहीं है। ये सब चीजें विजिलेंस पे क्लियर होनी जरूरी होती है अगर आपको किसी बड़े पद पे अपॉइंट होना है। Inquiry of any complaint submitted against the member of any AIS, All India Services. All India Services का मतलब क्या होता है, जितने भी सिविल सर्वेंट है, आईएएस, आईपीएस, आईआरएस, आईएफएस, सब ऑल इंडिया सर्विसेज को बिलोंग करते हैं, और रेलवे सर्विस, इन सब लोगों के ऑफिसर्स के अगेंस्ट कोई भी कंप्लेन आती है तो वो सीधे कमीशन के पास जाती है और कमीशन उसका इंस्पेक्शन या चेक करता है। ठीक है सर, जुरिस्डिक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। जुरिस्डिक्शन का मतलब क्या है कि कौन कौन सी जगह पे, यानी कौन कौन से ऑफिसर्स इस सेंट्रल कमीशन के अंडर में आते हैं। जल्दी से पॉइंट वाइज पढ़ते हैं, हम क्लियर हो जाएंगे। Managers and above in general insurance companies, यानी कि जो मैनेजर्स या उससे ऊपर के रैंक के लोग होते हैं किसी जनरल इंश्योरेंस कंपनी के। Senior divisional managers and above in life insurance corporation, life insurance के जो कॉर्पोरेशन होते हैं वहां सीनियर डिवीजन के मैनेजर और उनसे ऊपर के अधिकारी। Members of all India service serving in connection with the affairs of the union and group A officers of the central government, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के ग्रुप ए के अधिकारी और उसके साथ ही साथ ऑल इंडिया सर्विसेज के वो अधिकारी जो कि यूनियन को अभी सर्व कर रहे हैं। ठीक है, officers of the rank of scale five and above in the public sector banks, public sector banks के वो अधिकारी जिनका पे स्केल फाइव से ऊपर हो। ठीक है, officers drawing a salary of rupees eight thousand seven hundred per month and above and central government DA pattern. Central government का जो डियरली अलाउंस होता है उसमें उनकी सैलरी आठ हजार सात सौ रुपए पर मंथ से ज्यादा की बनती है, तो वो लोग भी क्या हो जाएंगे, central vigilance commission के अंडर में आ जाएंगे। Officers in grade D and above in Reserve Bank of India, Reserve Bank of India के जो डी ग्रेड और अबव के जो ऑफिसर्स हैं वो आ जाते हैं central vigilance commission के अंदर। Chief executives and executives of the board and other officers E eight above in schedule A and public sector undertakings, यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स जो होते हैं अलग अलग जगह पे अलग अलग पब्लिक सेक्टर के, उन लोगों के बारे में बात हो रही है। Chief executives and executives on the board and other officers of E seven, ये जो अलग अलग रैंक्स होती हैं गवर्नमेंट ऑफिसर्स की वो दी हुई है। ई एट, ई सेवन, आपको इन टेक्निकलिटीज में नहीं घुसना है, बस आपको इतना समझ के चलना है कि इस vigilance commission के अंडर में वो सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज आते हैं जो कि बहुत सीनियर लेवल के होते हैं या जो ग्रुप ए के रैंक को होल्ड करते हैं या इक्विवेलेंट किसी और बॉडी में हो सकता है कि किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में जिसको ग्रुप ए एम्प्लॉय बोला जा रहा हो उसके इक्विवेलेंट जो है अगर आप रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में जाएंगे तो वो ग्रुप सी हो जाएगा, तो इसलिए ग्रुप सी ग्रुप डी वालों को भी मान लिया जाता है ऊपर तक, वहां पे एफ जी एच आई तक जाता है। ठीक है सर, समझ गए। और आखिरी में जो हमारा आखिरी स्लाइड है जिसमें हमें इस प्रैक्टिकल एस्पेक्ट जो कि आपके आंसर को और ज्यादा इंफॉर्मेटिव बनाएगा वो है विजिलेंस अवेयरनेस वीक। यहां पे एक नाम आपको दिखाई दिखाई देगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल। इनके बर्थडे के उपलक्ष्य में हर साल हम क्या करते हैं, एक बार मनाते हैं विजिलेंस अवेयरनेस वीक। और इनका बर्थडे कब आता है, अक्टूबर थर्टी फर्स्ट को। इस विजिलेंस अवेयरनेस वीक में क्या किया जाता है, अलग अलग इंस्टीट्यूशन में, आप अगर किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में है तो वहां पे विजिलेंस अवेयरनेस वीक हर साल मनाया जाता है। अभी रिसेंटली बीता है तो आपको उसका रिकॉर्ड भी मिल जाएगा, जहां पे अवेयरनेस के प्रोग्राम्स किए जाते हैं, poster making etcetera, speech competition, बड़े बड़े लेक्चर्स डिलीवर किए जाते हैं, कोई सेंट्रलाइज प्रोग्राम हो तो उसको ऑर्गेनाइज किया जाता है जिससे कि अवेयरनेस फैलाई जा सके कि किस तरह आप विजिलेंस को हेल्प कर सकते हैं, एड कर सकते हैं और किस तरह से आपको इन चीजों को अवॉइड करना है गवर्नमेंट ऑफिसेज में करप्शन को।
तो ये था हमारा वीडियो आज का central Vigilance commission पे। आई होप आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ मैं आप सभी सिविल जज एस्पिरेंट्स को भी एक बड़ी अच्छी गुड न्यूज देना चाहता हूं कि आप में से जिन जिन बच्चों का छत्तीसगढ़ सिविल जज में कॉल आ चुका है इंटरव्यू का, आप सभी बच्चों के लिए फ्री में मॉक इंटरव्यू लेके आ रहा है Competition Community सेकेंड ऑफ दिसंबर को, यानी कि अपकमिंग सैटरडे को फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों के लिए एक मॉक इंटरव्यू रखा जाएगा Competition Community में, जिसकी रजिस्ट्रेशन लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी। आप वहां पे जाके अपना नाम एंटर कर सकते हैं, अपनी डिटेल्स को फिल करने के बाद इस मॉक इंटरव्यू में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं हम एक नए वीडियो के साथ एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के। तब तक अगर आपके मन में कोई डाउट रह गया हो तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।